स्वागत है Sports With Education Arvind rai में। और छोटे भाई बहनों को आशीर्वाद, बड़ों को प्रणाम। आज का वीडियो थोड़ा सा अलग है, मेरा समझाने का तरीका अलग है, लेकिन जो मैं बोल रहा हूँ बिल्कुल लाइफ की हकीकत है। कोई किताबी ज्ञान नहीं है, बल्कि जो घटनाएँ बच्चों के साथ घटी हैं, जो मैंने अनुभव किया है, उस हिसाब पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और ये इसका अनुभव आप भी करेंगे जब ये पूरी वीडियो आप देख लेंगे। तो वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा अगर अच्छा लगेगा तो। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट मैंने फिगर लिखा है थर्टी इंटू सिक्सटी थाउजेंड। आज के डेट का वीडियो है ये और आज की डेट है तेईस पाँच दो हज़ार चौबीस। ठीक, जब हम ज्वाइन किए थे, मेरी ज्वाइनिंग डेट थी एक बारह दो हज़ार इक्कीस, लगभग आसपास सोलह वाली वैकेंसी के इसी के आसपास का। उस टाइम से लेके अब तक जो टोटल टाइम हुआ है वो हो गया है दो साल पाँच महीना पच्चीस दिन। राउंड फिगर हम ढाई साल ले लेते हैं। टोटल महीने हुए तीस। तीस महीने से अगर साठ हजार को हम गुणा करते हैं तो आप लगभग अट्ठारह लाख रुपए आपके अकाउंट में आने थे, लेकिन वो नहीं आए। कारण कोई दूसरा नहीं है। ठीक, इसको आप अनुभव किया। अठारह लाख कोई छोटी रकम नहीं है, ठीक है। और पैसे के लिए ही सभी लोग नौकरी कर रहे हैं, चाहे मैं हूं चाहे जो आप तैयारी कर रहे हैं, आप भी पैसे के लिए कर रहे हैं। ठीक, नंबर दो चलते हैं क्वेश्चंस। कुछ बच्चे भाई बहन पूछते हैं कि भैया कितने क्वेश्चन पे हो जाएगा, तो उनसे मेरा हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, क्वेश्चन मत पूछिए। एक सौ पच्चीस क्वेश्चन है तो एक सौ पच्चीस आपको आने चाहिए। कंपटीशन बड़ा है। दो हज़ार इक्कीस की वैकेंसी में जिन बच्चे बच्चियां भाई बहन का एक या दो क्वेश्चन से डिफरेंस होगा, नहीं हुआ होगा, उनसे उनका दर्द पूछिएगा, कितना दर्द है, उनकी आंखों में आंसू आ जाते होंगे। ये महसूस किया, ये मैंने बात किया लड़कों से, तो मैं जानता हूं उनका दर्द। तो इस मामले में बिल्कुल भी लापरवाही मत कीजिए कितने नंबर हैं। क्वेश्चन भी करना गलत है। ये क्वेश्चन तब आप कर सकते हैं जब आप पेपर दे के आए। ठीक, झूठ बोलना या किसी को गुमराह करना मेरी आदत नहीं है, जो हकीकत है उसी की बात कर रहा हूं। तीसरा, टाइम। पढ़ने का टाइम कितना होना चाहिए? मेरे हिसाब से जब इच्छा हो तब पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। आपको आपका एम पता है, एम की कठिनाई पता है, एम का रास्ता पता है, फिर भी आप लोग पूछते हैं टाइम। जब समय मिले तब पढ़िए आप, ठीक, उसमें कोई भी लापरवाही मत कीजिए। अगला क्वेश्चन है कि पढ़ते हैं लेकिन याद नहीं होता, पढ़ते हैं लेकिन याद नहीं होता, पढ़ते हैं लेकिन याद नहीं होता, ये सबके साथ है।
किसी भी अगर प्रोफेसर को भी आप पेपर दे देंगे करने के लिए, तो एक तो वो बोलेगा कि मेरा सिलेबस पूरा नहीं है, दूसरा बोलेगा आता हुआ क्वेश्चन यार मैं गलत करके आ गया। सेम यही घटनाएं आप लोग साथ भी घटेंगे। उसके लिए निश्चिंत रहें, आप जो पढ़ रहे हैं जितनी बार पढ़ें पढ़ते जाएं, रिवीजन करते जाएं। सफलता तब मिलेगी आपको, ज़्यादा ज्ञान मत बटोरिए, बल्कि उसकी प्रैक्टिस कीजिए, उसका रिवीजन कीजिए। सफल वही होता है जो रिवीजन करता है, तो रिवीजन पर ध्यान दीजिए, ठीक है। दूसरा एक अहम क्वेश्चन है कि पढ़ते वक्त नींद आती है। जनरल क्वेश्चन है, पढ़ते वक्त नींद आती है। तो मेरा यह मानना है कि पढ़ते वक्त अगर नींद आती है, एक आधे घंटे का, एक घंटे का स्नैप लीजिए, हल्का नींद लीजिए, फिर जगिए, फिर पढ़िए। आपने महसूस किया होगा कि अगर आपको चार बजे ट्रेन पकड़नी होगी, तीन बजे आपकी नींद खुल जाती है। सेम सफलता की ट्रेन आपकी tgt PGT की जॉब है और फिर भी आपको नींद आ रही है तो गलत चीज़ है। मैं किताबी ज्ञान नहीं बताऊंगा, ना मैं कि झूठ बोलूँगा कि आप कितने घंटे पढ़ें। जब समय मिले तब पढ़ें और जितनी बार हो उतनी बार रिवीजन करें, प्रैक्टिस सेट लगाएं। और ये जो मैंने फिगर दिखाए हैं इसको अपने पास नोट कर लीजिए। जब आप ज्वाइन करेंगे, हो सकता है छः महीने बाद हो, तब फिगर और बढ़ जाएगा आपका, ठीक है। मेहनत करिए, मेहनत में कोई कमी मत कीजिए। क्वेश्चन आपको जहां से गलत होते हैं उस पर डीप एनालाइज कीजिए, उस एरिया के आसपास के सारे क्वेश्चन देख जाइए, ठीक है। तो ये छोटी सी बात आप लोग बताना था और उम्मीद करता हूं कि मेरी भावनाएं आप तो लोग पहुंच रही होंगी। इसके साथ ही जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और पढ़िए वही जो नौकरी दिलाए। ज़्यादा ज्ञान के लिए किताबें बाद में पढ़िएगा, अभी केवल जॉब के लिए पढ़िए। तो इसके साथ।